Aaj Many वन साइड बॉर्डर वाली साड़ी ली है जिसमें एक तरफ चौड़ा बॉर्डर है और दूसरी साइड बिल्कुल छोटा सा बॉर्डर है। ये simple saree है, एक सिंपल कपड़े पे है, बस इसमें एक बॉर्डर है जो कि इसका लुक बढ़ा रहा है। तो सबसे पहले हमें पेटीकोट वियर करना होता है जो कि थोड़ा सा छोटा होता है, जितना कि आप video में देख सकते हैं। हमारी इतनी साड़ी से थोड़ा छोटा होना चाहिए क्योंकि बाकी का एरिया फॉल कवर कर लेता है। फिर हमें साड़ी को टक इन करना स्टार्ट करना है। ये हमारा बेस लेवल होता है और यहीं से अगर हम गड़बड़ करते हैं तो हमारी पूरी साड़ी ख़राब हो जाती है। इसलिए आपको फ़र्श पर देखते हुए अपनी साड़ी को टक करना है और इस बात का ध्यान रखना है कि आप साड़ी पहनने से पहले अगर किसी पार्टी या फंक्शन में जा रहे हैं तो स्लीपर पहन लें, क्योंकि चप्पल या सैंडल पहनने के बाद साड़ी ऊपर हो जाती है चलते वक्त, ऐसा लगता है कि हमने साड़ी छोटी बांधी है। फिर हमें जहाँ से हमने पेटीकोट का बेल्ट बांधा था और साड़ी का फर्स्ट टक इन किया था वहीं तक लाके साड़ी को टक करना है एक राउंड पूरा। उसके बाद हमें पल्लू लेना है जो कि हमारी कमर के एक राउंड करके हमें शोल्डर पर रखना है। आप चाहे जितनी लेंथ में पल्लू ले सकते हैं, नी तक या नी से थोड़ा नीचे। तो आपकी इच्छा है, अगर आप सिर पे पल्लू ले रहे हैं तो थोड़ा लंबू लंबा पल्लू लें, अदरवाइज़ थोड़ा छोटा ले सकते हैं। उसके बाद साड़ी के ऊपर वाले हिस्से को कुछ इस तरह से खींचते हुए यहाँ पर एक सिंपल सी सेफ्टी पिन आपको लगानी है। कुछ इस तरह साड़ी को वी शेप में नीचे की तरफ से थोड़ा नीचे हमें ये पिन लगानी है। इससे एक फिनिशिंग आती है, चलते वक्त कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जिनको साड़ी पहनने के बाद चलने में प्रॉब्लम होती है या बैठने में प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए अगर आप यहाँ पर पिन लगाते हैं तो वो प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद आपको इतनी दूरी छोड़कर, लगभग एक plate की दूरी छोड़कर फिर प्लेट्स बनाने स्टार्ट करनी है। ऐसा नहीं है कि आप प्लेट्स बनाने के बाद एक plate छोड़ दें, उससे थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। तो आप पहले से ही थोड़ी जगह छोड़कर प्लेट्स बनाना स्टार्ट करें। एक plate को अपनी फिंगर में रखें, दूसरी plate बनते ही उसे अपनी फिंगर से दबा दें और दूसरी plate को अपनी फिंगर में ले लें। कुछ इस तरह करते हुए हमें ज़िगज़ैग तरीके से हमारी प्लेट्स को कवर करना है। सारी प्लेट्स बनने के बाद आप चाहें तो यहाँ पर एक सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। अगर आप कैरी कर सकते हैं तो उन्हें टाइटली पकड़ के आपको फ़र्श की तरफ देखना है कि आपकी पूरी प्लेट्स जो नीचे तक है वो फ़र्श को टच कर रही है या नहीं। जिस जगह से वो फ़र्श को टच करते हुए दिख जाए, बस आपको उसी जगह से प्लेट्स को कुछ वापस इस तरह सेट करना है और अपने कमर में टक कर देना है। आपकी जो लास्ट plate होती है अक्सर उसी में प्रॉब्लम होती है क्योंकि कई बार वो छोटी रह जाती है, उसके लिए कपड़ा नहीं रहता है। तो आपको उस plate को छोड़ना नहीं है क्योंकि वो plate अगर छूट जाती है तो साइड में कपड़ा रह जाता है। तो आपको उस plate को भी अपने पेटीकोट में टक करना है और आप चाहें तो यहाँ एक सिंपल सी सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। सेफ्टी पिन थोड़ा बड़ा लें और जितना भी कपड़ा इधर साइड में रह जाता है उसे अच्छी तरह फिनिश करें। और अगर थोड़ा सा ज़्यादा रह रहा है तो आप उस कपड़े को कमर के पास ना ले जाके अपनी प्लेट्स के पास ला के छोड़ें, ताकि वो एक अलग ही plate का लुक देगा, इकट्ठा हुआ कपड़ा नहीं लगेगा। अब हम शोल्डर की प्लेट्स बनाते हैं। हमें यहाँ से कपड़े को कुछ इस तरह खींचते हुए लेना है।
ये साड़ी का ऊपर का फैब्रिक होता है और जो ऊपर का फैब्रिक होता है वो प्लेट्स बनाने में नीचे आता है और नीचे वाला फैब्रिक यानी जो नीचे वाला बॉर्डर होता है वो शोल्डर पर ऊपर की तरफ आता है। यहाँ भी हमने जैसे कमर की प्लेट्स बनाई उसी तरह जिगजैग करते हुए शोल्डर की प्लेट्स बनानी है। अगर कभी ऐसा हो कि एक प्लेट बड़ी रह जाए तो आप उसे छोटी बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ हम रफली बना रहे हैं। जो थर्ड पार्ट होता है हम वहाँ पर परफेक्टली प्लेट्स बनाते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके आपको प्लेट्स बनाना है और कुछ कपड़े को इस तरह करते हैं ऊपर करके तो कुछ प्लेट्स अपने आप क्रिएट हो जाते हैं। बस उन्हें आइडिया से आपको लेते जाना है और ध्यान रखें कि ऊपर से जो प्लेट आ रही है उसे लेते रहें। उसके बाद आपको जितनी बड़ी प्लेट या जितनी छोटी प्लेट चाहिए वो आपको फ़र्स्ट प्लेट रखनी है, क्योंकि फ़र्स्ट प्लेट के अकॉर्डिंग ही आपको बाकी प्लेट्स बनानी होगी। यहाँ मेरी साड़ी का बॉर्डर जो लास्ट में है, जो ऊपर आएगा वो थोड़ा चौड़ा है, तो मैं उसी हिसाब में थोड़ी चौड़ी प्लेट्स बना रही हूँ। बट इसका जो फर्स्ट बॉर्डर है वो थोड़ा छोटा है तो उसकी आ, कोई इशू नहीं है। हमें मैंने फर्स्ट बॉर्डर जो था उसी के अकॉर्डिंग मैंने प्लेट्स को यहाँ बनाया है। अब ये पॉइंट मुझे मिल गया है जो मुझे अपने ब्लाउज़ में अटैच करना है। अब मैं इस जगह से साड़ी को लेके एक सेफ्टी पिन से अटैच कर दूँगी, क्योंकि कई बार शोल्डर तक पिन लगाते लगाते वो इधर उधर हो जाती है। तो आप पहले एक सेफ्टी पिन लगाएं और फिर अपने ब्लाउज़ में दोबारा से दूसरी सेफ्टी पिन से अटैच कर लें। ऐसा करने से साड़ी की जो शोल्डर की प्लेट्स होती है उसमें बहुत फिनिशिंग आती है, साड़ी का लुक भी अच्छा आता है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर भी प्लेट्स बनाती हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है अपनी प्लेट्स को एडजस्ट रखने का, क्योंकि फ्रंट की जो प्लेट्स होती है वो बहुत अच्छा लुक देती है। तो कुछ इस तरह यहाँ इनको इवन करते हुए अपने राइट हैंड के सॉरी लेफ़्ट हैंड के शोल्डर की तरफ जितना हो सके उस तरफ आपको सेफ्टी पिन लगानी है, ना कि राइट हैंड की तरफ, कुछ इस तरह। और उसके बाद आपको फ्रंट की प्लेट्स को भी कुछ ऐसे सेट कर लेना है। ये कपड़ा थोड़ा सॉफ्ट है तो ये स्किन के चिपकता है। अगर आप चाहें तो अपने पल्लू को कुछ इस तरह, अगर आप सिर पे नहीं लेती हैं तो इस तरह फोल्ड करते हुए अपनी कलाई पर एक सेफ्टी पिन से अटैच कर सकती हैं। ऐसा करने से आपको ये टेंशन नहीं रहेगी कि पल्लू नीचे फर्श पे घिस रहा है। ये एक बहुत ही अच्छा लुक देगा और इस तरह से आप अपनी साड़ी को कैरी कर सकते हैं। आप चाहे तो एक सिंपल सी साड़ी पे कोई सिंपल सा नेकलेस जैसे कि मैंने वियर किया है, वियर कर सकते हैं। और अगर आपको इस नेकलेस की डिटेल्स चाहिए कि मैंने इसे कहाँ से परचेज़ किया है, तो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपने चैनल पे इनके रिगार्डिंग दिया हुआ है, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। मैंने और भी कई नेक पीसेस के बारे में बताया है जो कि बहुत ही रीज़नेबल रेट पे मैंने परचेज़ किए हैं हमारे लोकल मार्केट से। तो इस तरह हमने साड़ी को कंप्लीट कर लिया है। एक सिंपल सी साड़ी है जिसमें एक सिंपल बॉर्डर है और कुछ नहीं है, वो एक बहुत ही अच्छा लुक दे रही है, एक पार्टी वेयर लुक दे रही है। video pasand आया हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.